Hello guys, welcome back to my channel. हम कर रहे हैं Research Aptitude की सीरीज। Research Aptitude जो कि UGC NET paper first, education paper second, PhD और mphil के एंट्रेंस एग्जाम में काम आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक बहुत ही हेल्पफुल है और इसके अंदर हमने पूरी Research को कवर किया है। हमने एक एक छोटे छोटे टॉपिक को यहाँ पे उठा करके MCQ तैयार किए हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, according to Molly the type of research method is. देखिए मोली जो है उनके अकॉर्डिंग जो Research का जो मेथड है वो कौन सा है, ठीक है। हिस्टोरिकल मेथड है, सर्वे मेथड है, एक्सपेरिमेंटल मेथड है या फिर all of the above method. तो कहता है कि जो टाइप ऑफ research मेथड होते हैं उनमें से एक इनके अकॉर्डिंग कौन सा है, तो क्या कौन सा होगा फ्रेंड्स? ये सारे के सारे क्या है, research मेथड है। डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the types of historical method are, type of historical method, ठीक है, यहाँ पे टाइप पूछेगा हिस्टोरिकल मेथड के, descriptive and analytical, historical, constitutional and reporting, school survey and social surveys, survey examination, questionnaire survey, ठीक है। यहाँ पे जो हिस्टोरिकल मेथड है उसका जो टाइप होगा वो होगा historical, constitutional and reporting. Option B यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the position of sample in survey method. जो पोजीशन होती है सैंपल की सर्वे मेथड के अंदर क्या होती है, एसेंशियल होती है, पार्शियल होती है, कांस्टेंट होती है या फिर नन ऑफ द अबो। देखिए ये जो सर्वे मेथड होता है उसके अंदर जो सैंपल की जो पोजीशन होती है वो एसेंशियल होती है, क्योंकि जब हम कोई भी सर्वे करते हैं तो हमारे पास जो सैंपल होता है वो बहुत ही जरूरी होता है। किसी सैंपल के बिना तो हम सर्वे कर ही नहीं सकते, ठीक है। पहले हम अपना सैंपल लेते हैं कि हमने 10 लोगों पे सर्वे करना है, 20 लोगों पे करना है, 50 लोगों पे करना है, 1000 पे करना है, ठीक है। जितने लोगों पे सर्वे करना होता है सबसे पहले हम अपना सैंपल सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद हम सर्वे करते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा, एसेंशियल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the control in survey method is required. Control की क्यों जरूरत होती है सर्वे मेथड के अंदर? टू ए ग्रेट एक्सटेंट ये ज्यादा मतलब महत्व रखता है, या फिर ये लेस एक्सटेंट कम महत्व रखता है, नॉर्मल महत्व रखता है, या फिर नॉट एट ऑल, ये कोई भी महत्व नहीं रखता। देखिए जो कंट्रोल होता है सर्वे मेथड के अंदर वो बहुत कम महत्व रखता है। देखिए सर्वे मेथड के अंदर हम सर्वे करने जाते हैं तो हम किसी से भी अपना जो डाटा होता है वो फिल करवाते हैं। देखिए हम उसके अंदर क्या है, किसी पे कंट्रोल नहीं कर सकते, बस हम अपने आप पे खुद पे कंट्रोल रख सकते हैं, बट किसी पे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। जिस जो क्वेश्चन हमारे तैयार होते हैं या जो क्वेश्चनेयर या फिर जो भी कोई टेस्ट हमारे पास होता है उसी के अकॉर्डिंग जो रिस्पोंडेंट होते हैं वो हमारे सर्वे को भर देते हैं। इसलिए यहाँ पे कंट्रोल क्या है, एक लेस एक्सटेंट की जो है भूमिका निभाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है generally the external and internal validity is present in the inference we get from. Internal और एक्सटर्नल जो वैलिडिटी होती है जो प्रेजेंट होती है इन्फेरेंस के अंदर, उसको हम कहाँ से प्राप्त करते हैं? एक्सपेरिमेंटल मेथड के अंदर, या फिर सर्वे मेथड से, या फिर एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड से, या फिर नन ऑफ द अबो। देखिए इंटरनल और एक्सटर्नल जो वैलिडिटी होती है प्रेजेंट होती है इन्फेरेंस के अंदर वो होती है एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड से। एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड क्या होता है? एक एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड एक ऐसा मेथड होता है जिसके अंदर जो इवेंट होता है वो पहले से घटित हो चुका होता है और जो उसकी रिपोर्टिंग और जो रिकॉर्डिंग होती है वो बाद में होती है, ठीक है।
Which of the following method is free from the difficulties related with sampling, control and validity of inference? कहता है कि कौन सा जो मेथड है वो फ्री फ्रॉम है किससे, जो डिफिकल्टी आती है सैम्पलिंग से, कंट्रोल से और वैलिडिटी से रिलेटेड। तो देखिए हिस्टोरिकल मेथड है, फिलोसफिकल है, एक्सपेरिमेंटल है, सर्वे मेथड। इसका आंसर होगा हिस्टोरिकल मेथड, क्योंकि जो हिस्टोरिकल मेथड होता है उसके अंदर जो पास्ट की जो घटनाएं होती है उनके ऊपर हम स्टडी करते हैं, और जो पास्ट की घटनाएं होती है उनको, उनके ऊपर स्टडी क्यों की जाती है, क्योंकि हम जो प्रेजेंट होता है हमारा उसको अंडरस्टैंड करने के लिए, ठीक है, उनके ऊपर स्टडी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the internal validity related with inference is associated to. जो इंटरनल वैलिडिटी होती है किसी भी इन्फेरेंस से रिलेटेड होती है तो वो किससे एसोसिएटेड होती है? Ex post facto method of research से, एक्सपेरिमेंटल मेथड से, बोथ ऑफ द अबो से, नन ऑफ द अबो से। तो इसका करेक्ट आंसर होगा एक्सपेरिमेंटल मेथड ऑफ research, क्योंकि यहाँ पे बात किसकी हो रही है, इंटरनल वैलिडिटी की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ex post facto method of research is associated to. जो एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड है research का वो एसोसिएटेड होता है सैंपल से, कंट्रोल से, वैलिडिटी रिलेटेड विद इन्फेरेंसेस से, या फिर ऑल ऑफ द अबो। देखिए यहाँ पे जो एक्स पोस्ट फैक्टो मेथड होगा research का वो एसोसिएटेड होगा ऑल ऑफ द अबो से, क्योंकि उसके अंदर सैंपल भी लेना होता है, कंट्रोल भी करना होता है, और जो वैलिडिटी होती है इन्फेरेंस से रिलेटेड वो भी यहाँ पे मायने रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which one of the following research method have the similarity in nature when compare in relation to sample control and validity of inference. कहता है कि कौन सा जो research मेथड है वो सिमिलरिटी रखता है नेचर के अंदर, किसके अंदर, जब उसको कंपेयर किया जाता है सिमिलरिटी रखता है नेचर के अंदर, किसकी नेचर के अंदर, जब उसको कंपेयर किया जाता है in relation to sample control and validity of inference. तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन है experimental and ex post facto method, historical और philosophical method, survey and experimental method, if none of the above. देखिए यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका हिस्टोरिकल एंड फिलोसफिकल मेथड। अगर इनके अंदर हम सैंपल कंट्रोल और वैलिडिटी को अगर कंपेयर करते हैं तो हिस्टोरिकल और जो फिलोसफिकल मेथड होते हैं इनके अंदर जो है हमारा सैंपल कंट्रोल और वैलिडिटी, इन तीनों चीजों के अंदर अगर सिमिलरिटी देखें तो ये जो है बहुत ही ज्यादा सेम सेम प्रतीत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, survey method is associated with. Survey method associated होता है किसके एसोसिएटेड होता है? Those exercises which are continued regularly, वे एक्सरसाइज जो लगातार हो रही हैं, या फिर वो प्रोसेसेस जो लगातार हो रही हैं, या फिर वो एक्सपीरियंस जो हम पहले ही क्या है रियलाइज किए जा चुके हैं, या फिर ऑल ऑफ द अबो। देखिए सर्वे मेथड एसोसिएटेड होता है ऑल ऑफ द अबो के, जिसके अंदर एक्सरसाइज लगातार हो रही है, प्रोसेस भी लगातार हो रही है, और जो एक्सपीरियंस होता है उनको रियलाइज किया जा चुका है। Thanks for watching friends. Video को लाइक करना, शेयर करना, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।